आज हम करेंगे क्लास थर्ड की unit नंबर 11 की worksheet number two which is fractions. Fractions के ऊपर है। फ्रैक्शंस में Numerator हम किसको बोलते हैं एंड Denominator किसको बोलते हैं, तो आज ये समझेंगे। अभी तक हम बात करते रहे हैं Numerator Denominator की पहली जो एक्सरसाइज थी, फ्रैक्शंस भी लिखती रहे हैं हम, पर अब ये सीखेंगे कि Numerator किसको कहते हैं और Denominator किसको कहते हैं। बाकी मेरी अब ये जो वर्कशीट मैंने ली है ये डीएवी स्कूल्स में जो बुक है उसमें से ली है, और इसके अलावा डीएवी स्कूल्स की जो थर्ड फोर्थ फिफ्थ की मैं जो है वर्कशीट्स वो कवर कर रहा हूँ। और अगर आपको सर्च करनी हो तो मेरे नाम से आप सर्च कर सकते हो, Rajiv Sharma, क्लास लिखिए, यूनिट लिखिए और वर्कशीट लिखिए, तो आपको वो वर्कशीट्स मिल जाएंगी जो कि डीएवी स्कूल्स में बुक लगी हुई हैं थर्ड फोर्थ और फिफ्थ स्टैंडर्ड्स को Maths की। चलें ये एक्सरसाइज शुरू करते हैं अब। अब इस एक्सरसाइज में हम सीखेंगे जी Numerator हम किसको बोलते हैं और Denominator किसको बोलते हैं। देखो सबसे पहले तो हम ये Numerator Denominator जो भी बोलेंगे ना, ये बोलेंगे फ्रैक्शन के केस में। अब जैसे कोई भी फ्रैक्शन ले लीजिए टू ओवर थ्री। अब क्या है कि एक लाइन है, एक लाइन के ऊपर नंबर है और एक लाइन के नीचे नंबर है, ठीक है। तो एक नंबर जो ऊपर है हम उसको कुछ बोलेंगे और एक जो नंबर नीचे है उसको भी एक नाम दिया जाएगा। तो आपको कैसे जज करना है कि भाई कौन सा नाम किसका है, तो Denominator के केस में आप सिर्फ डी की तरफ ध्यान दो। डी मतलब डाउन, और Numerator में एन पे ध्यान दे लो, एन मीन्स नॉर्थ। अब जब हम डायरेक्शंस देखते हैं तो नॉर्थ ऊपर होती है, साउथ नीचे होती है, ठीक है ना। तो जो ऊपर वाला नंबर होगा उसको हम क्या बोलेंगे, Numerator, और जो डाउन वाला नंबर होगा डी फॉर डाउन, उसको हम क्या बोलेंगे, Denominator. तो Numerator के एन से आपका ध्यान जाना चाहिए नॉर्थ की तरफ, that means कि ऊपर की तरफ। तो जो ऊपर वाला, जो लाइन के ऊपर जो नंबर होगा वो Numerator बोला जाएगा, और जो Denominator है जब हम बात करेंगे तो तब आपका ध्यान जाना चाहिए डी की तरफ, मतलब डाउन। तो नीचे वाला जो लाइन के नीचे वाला जो नंबर होगा उसको हम क्या बोलेंगे, Denominator. चलें अब वर्कशीट की जो एक्सरसाइज है वो शुरू करेंगे।
अब पहला क्वेश्चन क्या है? Write the numerator of the following. तो हमें जो फ्रैक्शंस दी जाएँगी उसमें हमने न्यूमरेटर्स ढूँढने हैं कि Numerator कौन सा है। तो जैसे पहला तो मैंने आपको करवा दिया था, तो अब दूसरे से शुरू करते हैं। तो फ्रैक्शन क्या है दूसरी? वन ओवर नाइन। तो इसमें हमारे को Numerator ढूंढना है। अब Numerator के केस में मैंने क्या कहा था आपको, आपने ध्यान देना किसकी तरफ, नॉर्थ, एन फॉर नॉर्थ। और जो नॉर्थ डायरेक्शन होती है वो ऊपर की तरफ होती है। तो जो लाइन के ऊपर नंबर है वो Numerator है, और जो लाइन के नीचे नंबर जो होता है उसको क्या बोलते थे, डिनोमिनेटर। तो इस केस में लाइन के ऊपर कौन सा नंबर है, लाइन के ऊपर है वन। तो यहाँ पे Numerator क्या हो जाएगा, वन। अब अगले क्वेश्चन में क्या दिया गया है, थर्टीन ओवर फिफ्टीन। तो इसमें भी हमें Numerator ढूंढना है। तो इस केस में Numerator नॉर्थ, नॉर्थ मतलब लाइन के ऊपर कौन सा नंबर है वो हमें देखना है Numerator के केस में। तो यहाँ पे लाइन के ऊपर नंबर कौन सा आ रहा है, वो है थर्टीन। तो इस फ्रैक्शन में जो Numerator होगा वो कौन सा होगा, थर्टीन। अब ये जो Numerator वाले जो बाकी तीन सम्स हैं ये आप खुद करिए, मेरे ख्याल से अब आपको मुश्किल नहीं आएगी इनको ढूँढने में। अब क्वेश्चन नंबर टू क्या है, write the denominator of the following fractions. Fraction दी गई है और हमें क्या लिखना है, डिनोमिनेटर। और डिनोमिनेटर की तरफ मैंने जब बात की थी तो मैंने आपको क्या कहा था, आपने डी की तरफ ध्यान देना है, डी मीन्स डाउन। तो लाइन के जो नीचे वाला जो नंबर होगा वो क्या होगा, डिनोमिनेटर। तो लाइन के ऊपर क्या है टू और लाइन के नीचे क्या है थ्री। तो इस केस में डिनोमिनेटर क्या होगा, थ्री। तो ये चीज का ध्यान रख लेना कि लाइन के नीचे जो नंबर है वो डिनोमिनेटर है, तो वो हमने लिखना है। अगली फ्रैक्शन क्या दी गई है, वन ओवर नाइन। ढूंढना क्या है, डिनोमिनेटर। डिनोमिनेटर का डी मतलब क्या है, डाउन। तो लाइन के नीचे नंबर क्या दिया गया है, नाइन। तो इस केस में डिनोमिनेटर फिर क्या हुआ, नाइन। ये बस ध्यान रख लेना। <clears throat> कि आपने डिनोमिनेटर का डी देखना है और Numerator का एन देखना है। एन मीन्स नॉर्थ मतलब ऊपर और डी मीन्स डाउन मतलब नीचे। तो डिनोमिनेटर will be जो लाइन के नीचे नंबर हो। अब एक नंबर हमें ये दिया हुआ है सेवनटीन ओवर फिफ्टीन तो इस केस में लाइन के ऊपर नंबर क्या है? सेवनटीन पर जो नीचे वाला नंबर क्या लाइन के, वो है फिफ्टीन तो हमारे लिए डिनोमिनेटर क्या है? जो डाउन वाला नंबर है। तो 15 is the denominator in this case ये ध्यान रख लेना। 17 नहीं आ जाएगा कि जी 17 बड़ा है तो वो आ जाएगा। ना, जो लाइन के, हमने सिर्फ़ लाइन देखनी है तो लाइन के नीचे नंबर क्या दिया हुआ है? 15 तो डिनोमिनेटर क्या होगा? 15 नंबर ऊपर कौन सा बड़ा या नीचे कौन सा बड़ा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिर्फ़ लाइन के नीचे वाला जो नंबर है, आपने वो ध्यान ध्यान रखना है। मैंने ये सम जानबूझ कर लिया because बाकी सारे सम्स में ऊपर वाले नंबर छोटे आ रहे हैं और नीचे वाले नंबर बड़े आ रहे हैं तो मेरे को ये डर था कि आप ये मत समझ लेना। हमने सिर्फ़ लाइन देखनी है, नंबर कौन सा बड़ा या कौन सा छोटा है वो नहीं देखना। लाइन के जो नीचे वाला नंबर है वो डिनोमिनेटर है और लाइन के ऊपर वाला जो नंबर है वो Numerator है। तो चलें, अगले जो तीन सम्स इस क्वेश्चन के हैं वो आप खुद करेंगे, बाकी हम अब क्वेश्चन थर्ड पे चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है? Write the fractions for the following. हमारे को अब Numerator और डिनोमिनेटर दिए गए हैं और हमें फ्रैक्शंस लिखनी है इनकी। तो देखो, जब भी फ्रैक्शंस लिखनी है तो सबसे पहले क्या करना है काम हमने हमने सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। अब एक नंबर जो है लाइन के ऊपर लिखना है और एक नंबर जो है लाइन के नीचे लिखना है। तो Numerator जो है उसका एन क्या है? नॉर्थ, मतलब ऊपर, क्योंकि नॉर्थ ऊपर होता है, साउथ नीचे होता है। तो लाइन के ऊपर Numerator आएगा और इस केस में Numerator क्या है? टू, और लाइन के नीचे क्या है आने वाला? डिनोमिनेटर, डी फॉर डाउन। तो लाइन के नीचे डिनोमिनेटर आएगा, तो यहाँ पे क्या है डिनोमिनेटर? सेवन। तो हमारी फ्रैक्शन क्या बन जाएगी? टू ओवर सेवन। अब अगला सम क्या है? Numerator क्या दिया गया है? फाइव, और डिनोमिनेटर क्या दिया गया है? नाइन। तो सबसे पहला काम क्या लिखना है? लाइन ड्रॉ करनी है। अब लाइन के ऊपर क्या आएगा? नॉर्थ, नॉर्थ मीन्स Numerator, और यहाँ पे Numerator क्या दिया गया? फाइव, और लाइन के नीचे क्या आएगा? डाउन, मतलब डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर यहाँ पे क्या दिया गया है? नाइन। तो हमारी फ्रैक्शन क्या बनेगी? Five over nine.
अब आगे चलते हैं। अगले में क्या दिया गया है? Numerator क्या दिया है? थ्री। पर उससे पहले क्या करना था हमने? ड्रॉ करनी थी लाइन। तो लाइन के ऊपर क्या आना है? नॉर्थ आएगा। नॉर्थ ऊपर की तरफ होता है, तो नॉर्थ का एन मीन्स Numerator, तो ऊपर Numerator आने वाला, तो वो क्या है? थ्री। अब लाइन के नीचे डाउन, मतलब डाउन डी मीन्स Denominator, तो वो क्या है? थर्टीन। तो ये फ्रैक्शन क्या बन जाएगी? थ्री ओवर थर्टीन। उसके बाद क्या है? सबसे पहले लाइन याद रख लेना। अब नॉर्थ मीन्स Numerator, तो Numerator क्या है? अरे ये कर रहे थे हमारे को कंफ्यूज, यहाँ पे लिख दिया Denominator पहले, पर D for denominator means down, तो एन मीन्स नॉर्थ मतलब अप, ऊपर वाला। तो Numerator यहाँ पे क्या दिया गया है? एट, तो एट आएगा जी ऊपर। यहाँ पे आप गलती कर जाते हैं अगर आप आँखें बंद करके कर रहे होते कि पहला नंबर जो दिया उसको ऊपर लिख दें, दूसरे नंबर को नीचे लिख देते, फिर तो हो गई थी गलती। तो Numerator मीन्स ऊपर वाला नंबर, तो लाइन के ऊपर क्या आएगा? एट। और डाउन अब डी मीन्स Denominator, नीचे अब क्या नंबर आएगा? फोर्टीन। तो फ्रैक्शन क्या बनेगी? एट ओवर फोर्टीन। यहाँ पे चलाकी खेल गए ये वे। अब लास्ट वाला, सबसे पहले क्या? लाइन, ऊपर नॉर्थ, नॉर्थ मीन्स Numerator, तो Numerator क्या दिया गया? थ्री। अब लाइन के नीचे क्या है? डाउन, डाउन मीन्स Denominator, और यहाँ पे Denominator क्या दिया गया है? एट। तो फ्रैक्शन क्या बनेगी? Three over eight. With this we have come to end of this worksheet. जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, उससे आपकी जो सब्सक्रिप्शंस हैं उसमें मेरा चैनल आराम से दिख जाएगा और वहाँ से आप सारी वीडियोस देख सकते हो। वैसे मैंने बता दिया आपको वीडियोस देखने के लिए मेरा नाम टाइप करिए, क्लास टाइप करिए, यूनिट लिखिए, वर्कशीट लिखिए, तो आपको आराम से मेरी वीडियो मिल जाएगी जो आपको पर्टिकुलर चाहिए होगी। थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ जो डीएवी स्कूल्स को बुक्स लगी हैं Maths की, मैंने सिर्फ अभी वही पकड़ी हैं। थर्ड क्लास की जितनी वीडियोस हैं वो ब्राउन कलर में लिखी मिलेंगी आपको, फोर्थ की रेड में और फिफ्थ की पर्पल में। रिक्वेस्ट है शेयर कीजिए, वीडियो जहाँ देख रहे हैं उसके नीचे शेयर का ऑप्शन है, आप व्हाट्सएप ग्रुप में अपना शेयर कर सकते हो लिंक वीडियो का, जितने भी फ्रेंड्स को कर सकते हैं करिए। And at the end, thanks for watching till the end, thanks a lot.